हालेलुया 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 हालेलुया। हबरी बा उल्लरा रिखरा रिक्तम जयम। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। Thank you Jesus, thank you Jesus. तेरे नाम की महिमा हो, तेरे नाम की महिमा हो। Glory to God, glory to God. पिता परमेश्वर हम धन्यवाद हैं पिता, इन सारे बातों के दिनों तक हम सबको संभाले रखा, प्रभु तेरा छुपाए रखा पिता, जीवितों के बीच में तूने हम सबको तूने जीवित रखा, इसके लिए धन्यवाद पिता। हम प्रार्थना करते हैं इन सारे भाई बहनों के लिए पिता, जो एग्जाम चल रहे हैं, एग्जाम आने वाले, एग्जाम दे रहे हैं पिता, उन सब के लिए हम प्रार्थना करते हैं पिता। ये जो पढ़ते हैं पिता, जो लिखते हैं पिता परमेश्वर, इनके दिमाग में उतरने पाए पिता। हाँ प्रभु जी, हर एक फालतू बातों को इनके जीवन से, इनके घर से, इनके मन से हम निकाल फेंकते हैं पिता परमेश्वर। जो याद करते हैं पिता, इनके दिमाग, इनके चित्त में बैठने पाए प्रभु जी। अंधकार की आत्मा इनके जो आती है, इनके मन में जो विचार डालती है, यीशु नासरी के नाम में हर एक बुरी बातों को, हर एक रुकावटों को हम यीशु नासरी के नाम में इनके जीवन से, इनके दिमाग से हम निकाल फेंकते हैं पिता। वचनों के द्वारा पिता परमेश्वर इन सबको तू बुद्धि ज्ञान से तृप्त कर पिता परमेश्वर। जो पढ़ते हैं पिता परमेश्वर, ओ प्रभु जी, इनको याद रहने पाए पिता। पढ़ लिख कर जो पिता परमेश्वर बनना चाहते हैं वो नहीं, बल्कि तू जो बनाना चाहता है वो बिना पिता परमेश्वर। ये जितने मार्क्स के लिए प्रार्थना करवाए हैं पिता, उससे अधिक तो उनको देने जा रहा है, इसके लिए धन्यवाद। सारा आदर मह प्रशंसा अर्पित करते हुए हम धन्यवाद का बलिदान तेरे चरणों में चढ़ाते हैं पिता। इन सब के लिए हम प्रार्थना करते हैं, वो चाहे किसी भी क्षेत्र में एग्जाम क्यों ना दिए हो प्रभु जी। हाँ पिता, उन सब के लिए हम प्रार्थना करते हैं। एग्जाम चल रही, एग्जाम आने वाली है पिता परमेश्वर, उन सबको हम तेरे नाम से ब्लेसिंग करते हैं पिता। हाँ पिता, जो बीमार पड़े हैं पिता एग्जाम के समय पिता, हर एक बीमारियों को यीशु नासरी के नाम में हम इनके जीवन से हम निकाल फेंकते, चंगाई की घोषणा करते हैं। जो पढ़ते हैं पिता परमेश्वर, इनके दिमाग में, इनके चित्त में रुकने पाए प्रभु जी। अंधकार की आत्मा, बुरी आत्मा, रुकावटों की आत्मा यीशु नासरी के नाम में इनके दिमाग से हम निकाल फेंकते हैं। हर एक चिंता की आत्मा यीशु नासरी के नाम में हम निकाल फेंकते हैं। मेरे प्रियो, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। चिंता करने से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। हर एक बोझ को, हर एक चिंता को निकाल फेंकिए और केवल प्रभु से प्रार्थना करके अपना ध्यान पुस्तक की ओर लगाइए, पढ़िए। जब भी आप पढ़ाई करते हैं, जब भी आप याद करते हैं, तो पढ़ने से पहले प्रभु से प्रार्थना करें, प्रभु मैं जो पढ़ रहा हूँ, जो मैं पढ़ रही हूँ, वो मेरे दिमाग में बैठने पाए, मैं उससे भूलने ना पाऊँ। इस प्रकार से प्रभु से प्रार्थना कीजिए। उसके बाद आप पढ़ाई को शुरू कीजिए। प्रभु आपको उसमें सहायता प्रदान करेगा और जो कुछ आप पढ़ाई कर रहे हैं वो आपके दिमाग में बैठा रहेगा। पिता, इन सबको तेरे हाथों में सौंपते हैं। एग्जाम चल रहे, एग्जाम आने वाले, एग्जाम दे रहे, एग्जाम का रिजल्ट आने वाले हैं पिता, इन सबको हम तेरे नाम से पिता परमेश्वर ब्लेसिंग करते हैं प्रभु जी। इन सबको हम पास होने की घोषणा करते हैं और हमारी इच्छा नहीं बल्कि तेरी इच्छा इनके जीवन में पूरी होने पाए पिता। ये जहाँ जहाँ चाहते हैं पढ़ाई करके पिता, जो नौकरी करना चाहते हैं पिता परमेश्वर, इनकी इच्छा नहीं बल्कि तेरी इच्छा इनके जीवन प्रकट होने पाए, ताकि तेरे नाम की महिमा इनके जीवन में, इनके गांव, इनके शहर में प्रकट हो जाए प्रभु जी।
धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। Thank you Jesus, thank you Jesus. पिता इन सबको एक बार फिर से हम तेरे हाथों में सौंपते हैं प्रभु जी। ये पिता जो पढ़ाई करते हैं पिता, इनके मन में, इनके चित्त, इनके दिमाग में बैठने पाए पिता, हर एक रुकावट की आत्मा को हम यीशु नासरी के नाम में हम निकाल फेंकते हैं। जो एग्ज़ाम दिए हैं पिता, जो रिजल्ट आने वाले हैं पिता, वो सब अच्छे मार्क से पास होने पाए पिता परमेश्वर। हाँ पिता, जो एग्ज़ाम देने आज देने जा रहे हैं पिता, उन सबको तेरे हाथों में सौंपते हैं। तेरे नाम की महिमा इनके जीवन प्रकट होने पाए खुदावंद। हाँ पिता परमेश्वर, तेरे नाम की महिमा इनके जीवन प्रकट होने पाए, यही प्रार्थना करते हैं। सबको तू अच्छे मार्ग से पास कर चुका है, इनके एग्जाम अच्छे से तूने दिलाया में सहायता प्रदान किया पिता, इसके लिए धन्यवाद। सारा आदर मह प्रशंसा हम तुझको अर्पित करते हुए धन्यवाद का बलिदान तेरे चरणों में चढ़ाते। प्रार्थना पिता पुत्र पवित्र आत्मा की सामर्थ्य नाम यीशु का नाम मांगते सुन दया से ग्रहण कर, आमीन, आमीन और आमीन। हालेलुया। मेरे प्रियो, पाँच मिनट की प्रार्थना प्रभु आपके जीवन में आशीष को भेजने जा रहे हैं। जब आप पुस्तक निकालते हैं पढ़ने के लिए, उससे पहले प्रभु से प्रार्थना कीजिए, प्रभु मैं जो आज पढ़ने जा रही हूँ, जो मैं पढ़ूँगा वो मेरे दिमाग में रुकने पाए और लंबे समय तक मैं उसको याद रख सकूँ। जो भी आप चिंता है, जो भी आप बोझ है, उसको निकाल फेंकिए अपने दिमाग से, क्योंकि चिंता करने से आपकी समस्याओं का समाधान नहीं हो सकता। अगर आप चिंता करके एग्ज़ाम पास कर सकते हैं तो मैं कहना चाहता हूँ पढ़ाई के बदले चौबीसों घंटा चिंता कीजिए। लेकिन चिंता करने से आप पास नहीं हो सकते हैं, समस्याएं का समाधान नहीं मिल सकता है। तो केवल एक ही रास्ता है, प्रभु से प्रार्थना करके अच्छे से पढ़ाई करना और उसको अपने दिमाग में उतारना। हालेलुया। बहुत से लोग चिंता करते, एग्जाम आते हैं चिंता में पड़ जाते हैं, कल एग्जाम है इतना चिंता करेंगे, इतना चिंता करेंगे, उनका चिंता करते करते वो समय खत्म हो जाता है। लेकिन वो चिंता करने के बजाय अगर वो पढ़ाई करेंगे, प्रभु का नाम लेके प्रार्थना करके, तो वो बातें उनके दिमाग में बैठी रहेगी। इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अगर आपको किसी बात का बोझ है, चिंता है, उन सब बोझों को, सब चिंताओं को निकाल फेंकिए और केवल अपना मन पढ़ाई की ओर लगाइए। आपके दिमाग में वो बातें बैठेगी। हर एक फालतू बातों को निकाल फेंकिए। आप, आपको लगता है कि मेरे पढ़ाई के बीच में ये बातें रुकावटें आ रही है, उस बातों को अपने जीवन से निकाल फेंकिए। प्रभु आपको उसमें सफलता प्रदान करेगा। और जो कुछ भी करें प्रार्थना पूर्वक करें, प्रभु आपको उसमें आशीष देगा। हम अपनी इच्छा को आगे रखते हैं, लेकिन परमेश्वर की क्या इच्छा है वो हम जानना भूल जाते हैं मेरे प्रियो। इसीलिए अपनी प्रार्थना के अंत में या शुरू में प्रभु से प्रार्थना कीजिए, प्रभु जो मैं बनना चाहता हूँ, जो मैं बननी चाहती हूँ, जहाँ मैं जाना चाहता हूँ, मैं जब पास होना चाहता हूँ, वो नहीं बल्कि अगर तेरी इच्छा है कि मैं फर्स्ट डिवीजन से पास हूँ तो तू मुझको फर्स्ट डिवीजन से पास कर दिया है, इसके लिए धन्यवाद। इस प्रकार से प्रभु से प्रार्थना कीजिए। हालेलुया। वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इस प्रार्थना के द्वारा आशीष को प्राप्त कर सकें। God bless you.